हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं पालक की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। आज हम पालक से palak ki kofta बनाएंगे। अधिकांश लोगों को पालक बिल्कुल पसंद नहीं आती है, तो इस तरह से आप बनाएंगे तो सच मानिए सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 300 ग्राम पालक ले लिया है। पालक को पत्तों को बढ़िया से धोकर साफ कर लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से कट कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे मसाला ऐड करेंगे। तो मसाले में सबसे पहले बेसन ले लेंगे, 3 से 4 चम्मच बेसन लेंगे और साथ ही आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच जीरा पाउडर और आधी चम्मच मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार से नमक ले लेंगे और आधी चम्मच अजवाइन ले लेंगे हल्का सा क्रश करके और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट और हाथों से इस तरह से बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करते समय अगर लगे कि और बेसन जाएगा तो थोड़ा सा और बेसन ले लेंगे। आप देख पा रहे हैं, मुझे लगा कि बेसन और जाएगा तो 2 चम्मच हमने बेसन और ले लिया है। अगर पानी की ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डाल करके बढ़िया से इस तरह से डो के फॉर्म में रेडी कर लीजिए और बॉल्स बना करके देख लीजिए, अगर बन रहा है तो रेडी है। तो हाथों को मैंने धो करके साफ़ कर लिया। अब इस तरह से हल्के हाथों से छोटा सा बॉल्स बना लेंगे। अब देख पा रहे हैं इस तरह से एकदम आसानी से बन जाता है। तो इसी तरीके से सारे पालक को हम बॉल्स बना करके रेडी कर लेंगे। तो देख पा रहे फ्रेंड्स, बॉल्स हमने सारे बना करके रेडी कर लिए हैं। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो गैस पे मैंने पहले से ही कढ़ाई ले लिए हैं गर्म होने के लिए। अब कढ़ाई में 4 से 5 बड़े चम्मच से तेल डालेंगे और तेल को मीडियम गरम कर लेंगे। और मीडियम गरम होते ही इस तरह से चम्मच से या हाथों से, हल्के हाथों से इस तरह से डाल कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर पलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी इतनी टेस्टी बनती है कि सब के सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। एक बार आप बनाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो देख पा रहे फ्रेंड्स, बॉल्स के कलर बढ़िया सा आ गया है। इस स्टेज पर आते ही एक साइड करते हुए, किनारे करते हुए निकाल लेंगे बाहर। और ध्यान रहे फ्रेंड्स, बॉल्स को आप जब भी फ्राई करें तो मीडियम आंच पर ही फ्राई करें ताकि बॉल्स अंदर तक अच्छी तरीके से पक सके। तो बॉल्स पक गए हैं तो इसे अब हम बाहर निकाल लेंगे। और तेल थोड़ा सा कढ़ाई में ज़्यादा लग रहा है तो इसे अब हम थोड़ा सा तेल कम कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं तेल को हमने हल्का सा कम कर लिया है। तो साथ ही आधी चम्मच जीरा ले लेंगे और जीरा को हल्का सा चटकने देंगे। जीरा चटकते ही एक बड़े साइज को प्याज को डालेंगे बारीक चॉप करके इस तरह से और मीडियम फ्लेम पर मिक्स करते हुए हल्का सा भून लेंगे। प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन हो कर लेंगे।
अब देख पा रहे प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन हो गया तो इस स्टेज पर अब अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखेंगे और अदरक लहसुन के साथ थोड़ा सा मिक्स करते हुए टमाटर ऐड करेंगे। तो टमाटर को मैंने यहाँ पे बारीक बारीक काट लिया है, आप चाहिए तो यहाँ पे पेस्ट ऐड भी कर सकते हैं। टमाटर ऐड करते ही मसाला ऐड कर लेंगे। आधी चम्मच कश्मीरी मिर्च और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक और आधी चम्मच हल्दी। सब मसाले को डाल करके बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा देर इसी तरीके से मिक्स करते हुए लो फ्लेम पर एक मिनट तक इसी तरह मिक्स करते हुए भून लेंगे। एक मिनट हो जाए तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर पकने देंगे। तो देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, मसाले को हमने एक से डेढ़ मिनट तक ही पका लिए हैं और इस तरह से अब चम्मच के मदद से हल्के हाथों से मिक्स करते हुए थोड़ा देर भून लेंगे मसाले को, ताकि मसाले अच्छी तरीके से टूट जाए, एक दूसरे से मिल जाए। एक बार आपको याद दिला दूँ, अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए और मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मसाले को मैंने बढ़िया से भून लिया है। तो अब यहाँ पे कोफ्ते मैंने ऐड कर दी है और थोड़ा देर कोफ्ता के साथ मसाले को भी भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट तक। देख के समझ पा रहे होंगे आपकी सब्ज़ी कितनी टेस्टी बनने वाली है। तो सब्ज़ी को मैंने इस तरह से भून लिया है। अब यहाँ पे एक कप पानी ऐड करेंगे और इस तरह से मिक्स करते हुए पानी यहाँ पे आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिए, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो ज़्यादा पानी ऐड कर लीजिए और कम चाहिए तो एक कप काफ़ी है। तो गरम मसाला पाउडर डाल करके लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक हम मसाले को कोफ्ते के साथ पका लेंगे। अब देख पा रहे हैं तो कोफ्ता हमारा दो से तीन मिनट तक पक चुका है। तो कोफ्ता बन के रेडी हो चुका है। तो धनिया पत्ता ऐड करेंगे और इस तरह से मिक्स करके ढककर थोड़ा देर छोड़ देंगे। तो फाइनली आप देख पा रहे हैं कोफ्ता हमारा बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम सर्व कर लेते हैं। तो देखा ना फ्रेंड्स, कितना सिंपल और कितना आसान रेसिपी है और बनाने में जितना आसान है खाने में उतना ही टेस्टी होता है। इस palak ki kofta आप बनाएंगे तो मटन चिकन के कोफ्ता खाना भूल जाएंगे। सच मानिए इतनी टेस्टी बन के रेडी होता है। देखकर समझ पा रहे होंगे कि कितना टेम्पटिंग और कितना टेस्टी लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम कट करके दिखाते हैं। आप देख पा रहे कितना सॉफ्ट बना है, मुंह में जाते ही घुल जाए इतना सॉफ्ट बना है। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी कैसा लगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.